देखिए, यहाँ पे हमारा परचेज अकाउंट डेबिट हो जाएगा, ठीक है। परचेज हमने किससे करी थी? वर्मा जी से करी, और गिवन नहीं था तो हमने मान लिया उधार पे करी है। तो चालीस हजार की हमारी परचेज थी, दैट वाज ऑन डेट क्या थी? डेट थी पाँच अप्रैल, ठीक है, दैट वाज फिफ्थ अप्रैल। अब देखिए purchase account debit to Verma आ जाएगा, शर्मा की जगह वर्मा आ जाएगा, बाकी सारा सेम रहेगा क्योंकि है तो सेम नेचर ऑफ ट्रांजेक्शन। पहले शर्मा से माल खरीदा था, अब वर्मा से खरीदा, तो कोई दिक्कत तो नहीं ना, मैंने बिना वर्किंग करे लिख दिया। Being goods purchase from Verma, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है आपको, समझ तो आ गया, यहाँ मैंने वर्किंग्स नहीं करी। अब आ जाते हैं next transaction. He sold goods costing twenty thousand for twenty five thousand for cash. कह रहे बीस का माल पच्चीस में बेचा, तो इस केस के अंदर बीस हजार को आपने इग्नोर करना है क्योंकि कितने का माल था ये नहीं देखना हमने, हमने कितने की सेल करी है। My sales value is twenty five thousand. अब आप कहोगे सर पहले के चैप्टर्स में तो हम देखते रहे कि पाँच हजार का प्रॉफिट आ रहा है, पहले चैप्टर्स के अंदर और इस चैप्टर में फर्क है। अब हम अकाउंटिंग प्रोसीजर्स पे आ गए हैं, अकाउंटिंग एक्चुअल अकाउंटिंग प्रोसेस पर आ गए हैं। एक्चुअल अकाउंटिंग प्रोसेस कहती है जो प्रॉफिट और लॉस निकलता है वो ट्रांजेक्शन वाइज नहीं निकलता, वो at the end of the year निकलता है, सारा प्रॉफिट एक साथ। आप अपनी नॉलेज के लिए आप प्रॉफिट देख रहे हैं ना, यहाँ बीस से पच्चीस, पाँच हजार का प्रॉफिट हो रहा है, लेकिन अकाउंटिंग प्रोसेस कहती है ट्रांजेक्शन वाइज प्रॉफिट ना देखें आप, आप केवल साल में एक ही बार प्रॉफिट या लॉस निकालेंगे जब आप अपने अकाउंट्स क्लोज करेंगे थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च के बाद। क्लियर है? तो इसलिए हम यहाँ पर प्रॉफिट और लॉस को नहीं कंसीडर करेंगे कि कितने का माल कितने बिका, हम सिर्फ ये देखेंगे कितने का माल खरीदा और कितने का बिका। ठीक है, जब हमने खरीदा था तो परचेज डाल दिया, जब हम बेचेंगे तो सेल डाल देंगे। तो अब हमने पच्चीस हजार की सेल करी है। ठीक है, डेट क्या है ट्रांजेक्शन की? सिक्स्थ ऑफ अप्रैल हमने कैश में माल बेचा। ठीक है, तो अब इस ट्रांजेक्शन की हमने वर्किंग्स करनी है सबसे पहले, सिक्स ट्रांजेक्शन। ठीक है, तो सिक्स ट्रांजेक्शन की वर्किंग, जब आप कैश पे माल बेचोगे तो कैश पे इफेक्ट आएगा और आपने माल बेचा। मैंने कहा था जब आप गुड्स बेचोगे, याद रहे गुड्स की बात कर रहा हूं मैं सिर्फ, परचेज और सेल गुड्स के लिए होता है। और गुड्स कौन सी चीजें होती हैं जो मेरे बिजनेस में आई किस लिए, बिकने के लिए, जिनका मैं व्यापार कर रहा हूं। अगर मैंने कोई कंप्यूटर खरीदा है अपने बिजनेस यूज के लिए, कोई गाड़ी खरीदी है, कोई फर्नीचर खरीदा है बिजनेस यूज के लिए, वो गुड्स नहीं है।
ठीक है, क्योंकि वो मैं बेचने के लिए नहीं खरीद रहा। तो जब जो चीजें मैं बेचने के लिए खरीदूँगा उसी के लिए परचेज और सेल्स वर्ड यूज करे जाएँगे। अब यहाँ पे हमने कैश में माल बेचा है, ठीक है, तो कैश बढ़ा और हमारी सेल्स भी बढ़ी। ये हो गया इफेक्ट वाला पार्ट। इसके बाद नेचर, आप कैश का नेचर क्या बताते हैं? कैश एसेट होती है। एंड सेल क्या होता है? सेल इज अ रेवेन्यू। मानते हो ये बात सही है? सेल इज रेवेन्यू। अब इन पे रूल लगाइए, कैश बढ़ रहा है और रेवेन्यू भी बढ़ रहा है। कैश बढ़ता है तो डेबिट, लेकिन रेवेन्यू बढ़ता है तो वो क्रेडिट होता है। तो यहाँ पे हमारी ट्रांजेक्शन क्या आएगी? जो आइटम डेबिट हो रही है कैश अकाउंट डेबिट, और सेल्स अकाउंट क्या हो जाएगा? क्रेडिट हो जाएगा। कितना था? 25,000। बीइंग, यहाँ क्या लिखेंगे? Goods sold for cash, being good sold for cash. हाँ जी, नेक्स्ट इज, मैंने यहाँ पर आपकी जो ट्रांजेक्शन ली है ना कुछ मोटिव से लिए हैं। अभी मैंने आपको कैश में परचेज और उधार पे परचेज करना सिखाया था। अब मैंने आपको ये सिखा दिया कि कैश में माल बेचने की एंट्री क्या होती है। अब आते हैं next, he sold goods costing 38,000 for पैंतालीस हजार to Hema ji for cash. यहाँ पे देखिए, ये भी हमने कैश में माल बेचा है। कितने का था ये हमारे लिए कंसिडरेशन में नहीं आएगा, हमने कितने का बेचा ये कंसिडरेशन में आएगा। तो यहाँ पर 8 अप्रैल को हमने हेमा जी को उधार पे माल नहीं बेचा, कैश पे बेचा है, उसकी एंट्री करेंगे 45,000 की। तो आप देखिए अल्टीमेटली यहाँ पर हेमा जी का होना ना होना एक बराबर है, क्योंकि हमें उसको याद नहीं रखना। आप याद रखना चाहते हो हेमा जी को? जिस बंदे से पैसा लेना उसको याद रखोगे या जिस बंदे ने पैसा दे दिया उसको याद रखोगे?
लेना है।
हाँ, यहाँ लेना तो है नहीं, तो इनको याद रखने की भी जरूरत नहीं है। आप तो ये याद रखोगे कैश आ गया और सेल बढ़ गई, कितने की? 45,000 की। आप कहोगे सर ये तो पुरानी सेम एंट्री है, बिल्कुल है ना, सेम एंट्री हुई ना बिल्कुल।
Yes sir.
हाँ जी, तो 8 अप्रैल की हमारी बिल्कुल सेम एंट्री होगी, सिर्फ अमाउंट बदल जाएगा। Cash account debit to sales. Please mute कर लीजिए, आपके, आपके पीछे से शोर आ रहा है, प्लीज म्यूट कर लो। 45,000, ठीक है जी। और यहाँ पे वही नरेशन आ जाएगी, being good sold for cash. चलो अब आगे चलते हैं, ठीक है, हमारा फॉर्मेट दोबारा बनाना पड़ेगा। अब देखिए आगे, नेक्स्ट ट्रांजेक्शन है he sold goods for fifty thousand to Neha ji on credit अब आपने नेहा जी को उधार पे माल बेचा क्वेश्चन ने स्पेसिफाई कर दिया उधार पे माल बेचा पचास हज़ार का। ठीक है तो दस अप्रैल। अब हम, मैं आपको सिखाऊँगा उधार पे माल बेचने की एंट्री क्या होती है। अब मुझे एक बात बताओ, जब आप उधार पे माल बेचोगे तो क्या आपको नेहा को याद रखना है हाँ या ना?
यस.
हाँ जी, नेहा जी को याद रखेंगे और आपने माल बेचा है, माल बेचा है तो सेल्स बढ़ी है ना? अब जब हमने नेहा जी से पैसा लेना है तो नेहा जी को हम अपना क्या नाम देंगे? हमारे अकाउंट्स के अंदर वो हमारे लिए क्या बन चुकी है? डेटर्स। और डेटर्स कौन सी कैटेगरी में फॉल होते हैं? एसेट्स, क्योंकि हमने इनसे पैसा लेना है। और कोई भी आइटम, कोई भी राइट जिससे हमें फ्यूचर में बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, कैश मिलने वाला है, ठीक है, वो हमारे लिए एसेट होता है। और सेल्स का, सेल्स is a revenue. मेरे डेटर्स इंक्रीज हो रहे हैं, एसेट्स बढ़ रही है और सेल्स भी बढ़ रही है, तो एसेट्स बढ़ती हैं तो डेबिट और रेवेन्यू बढ़ता है तो क्रेडिट। अगर आप बहुत ऑब्वियस सी बात देखें यहाँ पर तो कुछ नहीं होने वाला, सिर्फ़ कैश की जगह यहाँ पे किसका नाम आ जाएगा? नेहा का नाम आ जाएगा। पैसा मिल गया तो कैश डेबिट, नहीं मिला तो बंदे का नाम, डेटर का नाम, ओके। और क्योंकि ये पर्सन का नाम है इसलिए यहाँ पे नेहाज अकाउंट आएगा या सिर्फ़ नेहा आप लिखेंगे। और हमारी सेल कितने की हुई थी? I think पचास हज़ार की हमारी सेल हुई थी, यही हुई थी ना, पचास हज़ार की सेल थी। हाँ जी, फिफ्टी थाउज़ेंड की सेल थी। इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ लो। हाँ जी, ये देखिए अब, being goods sold to Neha on credit, ये इसकी नरेशन आ जाएगी। ठीक है, अब हम अपनी नेक्स्ट ट्रांजेक्शन की तरफ़ चलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट ट्रांजेक्शन क्या है हमारी? ग्यारह चार को ही सोल्ड गुड्स फॉर साठ हज़ार टू प्रेम चोपड़ा। अब प्रेम चोपड़ा को हमने गुड्स बेच दिए साठ हज़ार के। अब यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे मैं क्या इंडिकेट करना चाह रहा था, ये सिखाना चाह रहा था कि नाम तो आ गया प्रेम चोपड़ा को माल बेचा, इससे उधार पे बेचा है, कैश ये नहीं गिवन, तो आपकी एजम्पशन क्या रहनी चाहिए? आपने क्या एज्यूम करना है कि आपने माल उधार पे बेचा है। क्लियर है ये बात? आपने माल यहाँ पे उधार पे बेचा है। अब देखिए, प्रेम चोपड़ा को साठ हज़ार का माल अगर आपने उधार पे बेचा है तो ये भी उधार की एंट्री थी, बस नेहा की जगह आपने क्या लिख देना है, प्रेम चोपड़ा डेबिट हो जाएगा टू सेल्स सिक्सटी थाउज़ेंड।
और यहाँ पे नरेशन भी वही आएगी being good sold to Prem Chopra on credit clear है आपको? यहाँ पे कोई डाउट है तो पूछ लो। देखिए, इन ट्रांजेक्शन में आपने क्या सीखा? जब आप कैश माल खरीदते हैं तो परचेज टू कैश जब आप उधार माल खरीदते हैं तो परचेज टू क्रेडिटर ये क्रेडिटर है हमारा, ठीक है? क्रेडिटर का नाम, ठीक है? जब आप कैश माल बेचते हैं तो कैश टू सेल्स पैसा आया सेल बढ़ी। जब आप उधार माल बेचते हैं तो डेटर टू सेल ये हमारी डेटर है, Neha. Debtor to sale okay तो दो ही तरह की ट्रांजेक्शन हुई कैश टू सेल या डेटर टू सेल दो तरह की परचेज हुई परचेज टू कैश या परचेज टू क्रेडिटर परचेज में परचेज डेबिट ही होता है सेल में सेल क्रेडिट होती है। डिपेंड करता है वो कैश है क्रेडिट है, वहाँ पे कैश की जगह कुछ और आया था अगर क्रेडिट हो तो। ठीक है? अब हम नेक्स्ट ट्रांजेक्शन में जाते हैं और नेक्स्ट ट्रांजेक्शन भी बहुत आसान है। कह रहे received cash from Neha ji बीस हज़ार। ट्वेल्थ ऑफ़ अप्रैल को कैश मिल रहा है नेहा जी से। ध्यान से समझेंगे आप, ठीक है? अगर मैं इसको, ये देखो नाइन्थ हम स्किप कर देते हैं टेंथ ठीक है? अगर हमने कैश मिला है तो कैश बढ़ा और किससे मिला? नेहा जी से। तो सेकंड इफ़ेक्ट जो आएगा नेहा पे। कैश हमारे लिए एसेट है और एसेट बढ़ रही है। एसेट बढ़ने का रूल क्या होता है? डेबिट। नेहा हमारे लिए कौन थी? नेहा भी हमारे लिए एसेट ही थी। जब नेहा ने पैसे दे दिए तो हमारे डेटर बढ़ेंगे कम होंगे? फटाफट आंसर दीजिए, फटाफट। एग्जैक्टली, मेरे डेटर्स यहाँ पर कम हो जाएँगे और डेटर्स एसेट कम होती है तो क्रेडिट ठीक है? तो यहाँ पे इस ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड कैसे करूँगा? कैश डेबिट हो जाएगा और डेटर्स नेहा क्रेडिट हो जाएगी ठीक है? तो यहाँ पे आ जाएगा ट्वेल्थ जो भी डेट है cash account debit to Neha ठीक है? कितने पैसे आ गए थे इससे? ट्वेंटी थाउज़ेंड रुपीज़ आ गए थे ठीक है जी? तो यहाँ पे आ जाएगा being cash received from Neha ठीक है? आपने थोड़ा साफ़ साफ़ लिखना है, ठीक है? मेरे पास स्पेस अभी कम है। लास्ट ट्रांजेक्शन हमारी पंद्रह April. Receive cheque from Neha ji. Neha ji से चेक मिल गया तीस हज़ार का। नेहा जी से तीस हज़ार का चेक मिला है, जो हमने बैंक में जमा करा दिया ऑन सेम डे। अब भाई चेक मिला है और चेक बैंक में जमा हो गया। तो अब इफ़ेक्ट कहाँ पर आएगा? कैश की जगह बैंक पे इफ़ेक्ट आ जाएगा और नेहा जी पे तो आएगा ही आएगा। अब बैंक का नेचर क्या है? बैंक मेरे लिए एसेट है। एसेट बढ़ रही है डेबिट। बैंक का बैलेंस बढ़ रहा है। और नेहा जी मेरे लिए क्या है? वो भी मेरे लिए एसेट है। डेटर नाम की एसेट है और वो एसेट कम हो रही है तो ये हो जाएगा क्रेडिट। आप कहोगे, सर, ये तो बहुत सिंपल है। जब कैश आया था तो कैश डेबिट, जब बैंक में बैलेंस आया, जब चेक आया तो कैश की जगह क्या, कौन सा अकाउंट डेबिट हो रहा है?
बैंक अकाउंट डेबिट हो रहा है और नेहा क्या हो जाएगी? क्रेडिट हो जाएगी विद थर्टी थाउज़ेंड। अगर आप देखें नेहा से हमने पचास हज़ार लेने थे, इसने बीस हज़ार कैश दे दिए और तीस हज़ार का चेक दे दिया और हम यहाँ नरेशन में लिख देंगे being cheque receive from from Neha. ठीक है? होपफुली यहाँ तक आपको ये सारी ट्रांजेक्शन समझ आई होंगी। वर्किंग्स को अच्छे से नोट करना है आपने। ठीक है? सारी कुछ, सारा बहुत अच्छे से नोट करना है आपने। ठीक है? कोई डाउट है तो आप पूछ लो। ठीक है? हमारी लास्ट वीडियो, ठीक है? उसके अंदर वो देखना है आपने जो आधा क्वेश्चन का पार्ट उसके अंदर आया है और आधा इसके अंदर आया हुआ है।